Praise the Lord, hallelujah. आज परमेश्वर हमसे एक नए वचन से बात करना चाहते हैं। नीति वचन की पुस्तक अध्याय तीन वचन तेरह में इस तरह लिखा है, क्या ही धन्य है वह मनुष्य जो बुद्धि पाए और वह मनुष्य जो समझ प्राप्त करे। क्या ही धन्य है वह मनुष्य जो बुद्धि पाए और वह मनुष्य जो समझ प्राप्त करे। बुद्धि, विजडम कौन है? यीशु मसीह है। और समझ, अंडरस्टैंडिंग, एक विश्वासी को खास करके विजडम और अंडरस्टैंडिंग, बुद्धि और समझ बहुत ज़रूरी है। अगर ये दो में से एक भी कमी हुई तो वो अपने विश्वास के जीवन में, अपने करियर में, अपने जीवनी में जो भी काम करना है, हर एक विषय में रॉन्ग डायरेक्शन में चला जाता है। आज बहुत से लोग अपने जीवनी में एक सही डिसीजन नहीं लेते, रॉन्ग डिसीजन लेते हैं अपने करियर में, अपने शादी के विषय में, या अपने पढ़ाई में, या सेविकाई में, हर एक विषय में जो व्यक्ति ये बुद्धि और समझ नहीं है जिसके पास, वो गलत रास्ते में चले जाता है। और जो व्यक्ति परमेश्वर का वचन हर दिन पढ़ता है, परमेश्वर उसको बुद्धि देता है, समझ देता है। यह वचन में और भी आगे लिखा है, जो बुद्धि पाता है वो चांदी से भी, सोना से भी बहुत कीमती है, क्योंकि बुद्धि यीशु मसीह है। जिसके पास प्रभु यीशु है उसके जीवन में कोई भी कमी नहीं होगी, क्योंकि वचन में लिखा है उसके दाहिने हाथ में दीर्घायु और उसके बाएं हाथ में धन और महिमा है। क्या है? दाहिने हाथ में दीर्घायु और बाएं हाथ में धन और महिमा है। जिसके पास यीशु मसीह है उसके जीवन में दीर्घायु है, उसके जीवन में परमेश्वर धन और महिमा से आशीष देगा। आप सोलोमोन के बारे में जानते हैं। राजा सोलोमोन ने परमेश्वर से प्रार्थना की, परमेश्वर मुझे बुद्धि दे, समझ दे, क्योंकि तेरी प्रजा की न्याय करने के लिए, उनको रूल करने के लिए मुझे गाइडेंस चाहिए, मुझे बुद्धि चाहिए, सहायता कर। तब परमेश्वर ने सोलोमोन से कहा, तूने मुझसे बुद्धि मांगी, लेकिन सिर्फ बुद्धि ही नहीं, मैं तुझे धन दूंगा और महिमा भी दूंगा। हालेलुया। जिसके पास यीशु मसीह है परमेश्वर उसको सब कुछ देता है। जिसके पास प्रभु यीशु नहीं है, शायद उसके पास सब कुछ हो, उसका जीवन में कोई मतलब नहीं है। आज बहुत लोग धनवान है, उनके पास प्रभु यीशु नहीं है, उनका जीवन का गोल सिर्फ इस संसार चीज़ों पर है, मृत्यु के बाद क्या होगा, उनकी आत्मा कहाँ जाएगी, उनको मालूम नहीं। लेकिन हम यीशु मसीह को जानते हैं, क्योंकि यीशु मसीह ही बुद्धि है। और जो व्यक्ति परमेश्वर से समझ मांगता है, परमेश्वर उसको सब कुछ देगा। आगे वचनों को आप पढ़िए, नीति वचन अध्याय तीन वचन तेरह से लेकर अठारह तक पढ़िए। बुद्धि और समझ प्राप्त करने के द्वारा एक व्यक्ति के जीवन में क्या क्या होगा लिखा है। आप इसे ज़रूर पढ़िए इस वचन सुनने के बाद और प्रार्थना करिए, परमेश्वर आपको आशीष देंगे। अनुग्रहकारी दयालु परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता हूँ बुद्धि और समझ हमें दे पिता, क्योंकि बुद्धि सोना से भी चांदी से भी बहुत अनमोल है। मैं प्रार्थना करता हूँ प्रभु, जिसके पास तू है उसके पास दीर्घायु है, धन है, महिमा है और उसके मार्ग कुशल के साथ रहता है। प्रभु, जितने भी लोग चाहते हैं कि मुझे बुद्धि मिले, मैं जो डिसीजन लेता हूँ उसमें सही रास्ता में जाऊँ, प्रभु तुझसे मांगने के लिए सहायता कर। जिस तरह राजा सोलोमन ने तेरे पास बुद्धि मांगी, उसी तरह ये वचन सुनने वाले भाई बहन को याद कर, उनको एक अच्छा बुद्धि और समझ दे। ये प्रार्थना विनती यीशु नाज़री नाम पे विनती करता हूँ पिता, आमेन। God bless you. परमेश्वर की आत्मा सदा आपके साथ बनी रहे। आमेन।